कई लोगों को पेट की समस्याएँ हैं, वे अपनी डाइट बदलते हैं, कई उपचार करते हैं, सप्लीमेंट लेते हैं, लेकिन उन्हें कोई राहत नहीं मिलती। शायद उनके शरीर में कुछ और ही चल रहा होता है, जिसकी जानकारी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये पाचन समस्याओं का छुपा हुआ स्रोत है, जिसे आपको जानना चाहिए। जब मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा, तब आपको समझ आएगा। शायद आपको ये बात पहले से पता होगी, इसे तनाव कहते हैं। मैं उस खास तनाव के बारे में बताऊँगा, जिससे पाचन सबसे ज्यादा प्रभावित होता है, लेकिन तनाव और पाचन समस्याओं का लिंक बहुत बड़ा है। मैं आपको बताऊँगा कि तनाव के समय क्या होता है, और ये जानकारी आपके लिए चौंकाने वाली साबित होगी। लेकिन अगर आप ऑटोनॉमिक नर्वस को दो अन्य सिस्टम से जोड़कर देखते हैं, वैसे ऐसे तीन सिस्टम हैं। पहला है सिंपैथेटिक फ्लाइट या फाइट नर्वस सिस्टम, दूसरा है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, जिसे रेस्ट और डाइजेस्ट भी कहते हैं। कम तनाव में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस के अंदर भोजन पचता है। ऑटोनॉमिक नर्वस का एक तीसरा भाग भी है जो अपने आप काम करता है, जिसे एंटेरिक नर्वस सिस्टम कहते हैं। ये सिस्टम आपकी पाचन प्रणाली से सीधा जुड़ा होता है और इसे हम वेगस नर्व के साथ जोड़कर देख सकते हैं, क्योंकि ये नर्व सीधा दिमाग तक पहुंचती है। इसीलिए नीचे जो कुछ भी होगा उससे आपका दिमाग प्रभावित होगा। लेकिन ये काम दोनों तरफ से होता है। अगर दिमाग में तनाव है तो उसका असर आपके पेट पर पड़ेगा। आज हम यही बात करेंगे। अगर हम पाचन की बात करें और पाचन के बुनियादी पहलू को देखें तो सबसे अंदर हमें सेल नजर आता है। आपकी छोटी और बड़ी आंत में सिंगल परत के सेल्स होते हैं, जिन्हें एंट्रोसाइट कहते हैं। बड़ी आंत में इसे कोलोनोसाइट कहते हैं। ये एक छोटा सेल होता है जो चीजें सोखता है, जैसे कि minerals, trace minerals, vitamins, amino acids, लंबे एमिनो एसिड्स जिन्हें पेप्टाइड लिपिड्स फैट कहते हैं, विटामिन बी बारह बाइल भी सोखता है। ये सेल्स निरंतर पोषक तत्व निचोड़ते रहते हैं। पेट का एसिड, पेट के एंजाइम्स, छोटी आंत के कई सारे एंजाइम्स, पैंक्रियास के एंजाइम्स, बाइल भी फैट को तोड़ने में कुछ हद तक काम करता है ताकि एंजाइम उसे आगे और ज्यादा तोड़ सकें। लेकिन एक समय के बाद सेल्स को इन्हें सोखना पड़ता है। इन सेल्स या सेल्स की परत की एक दिलचस्प बात यह है कि इनकी सतह का क्षेत्रफल बहुत बड़ा होता है। शरीर बेहद चतुरता और रणनीति से इस क्षेत्रफल को बढ़ा देता है। इनमें कई परतें होती हैं। आपने अकॉर्डियन देखा होगा, उसमें परतें होती हैं, वो खींचकर लंबा हो जाता है। आंतों के साथ भी ऐसा ही कुछ होता है। आंतों में छोटे-छोटे विलाई होते हैं, ये छोटी परतें होती हैं जो ऊपर नीचे जाती हैं, जिससे इनका क्षेत्रफल बढ़ जाता है।
हर एक विलाई या छोटे थैलों के अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं, जो विलाई की तुलना में बेहद सूक्ष्म होते हैं। ये उस छोटे सेल से बाहर निकलते हैं। अगर आप उन्हें खींचते हैं तो आपको अवशोषण का काम करने के लिए बहुत बड़ा क्षेत्रफल मिल जाएगा। कोलोनोसाइट या एंथ्रोसाइट सेल्स के अलावा भी कई सेल्स हैं, मैं उनकी ज्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा। कुछ सेल्स म्यूकस बनाते हैं, ये पैथोजन्स और माइक्रोब से सुरक्षा के लिए म्यूकस की परत बनाते हैं। इनका कुछ क्षेत्रफल भी होता है। ये आपकी जानकारी के लिए है। चलिए अब पाचन नली में मानसिक तनाव के प्रभाव की बात करते हैं। नंबर एक, यहाँ बैक्टीरिया बायोफिल्म में बदलने लगता है। ये माइक्रोब्स की कॉलोनियां होती हैं जो एक साथ जुड़ी रहती हैं और ये माइक्रोब्स एक चिपचिपा पदार्थ या कैल्शियम बनाने लगते हैं। ये उनका कवच होता है ताकि ये आपके इम्यून सिस्टम से छिपे रहें, क्योंकि बहुत सारे माइक्रोब्स बीमारी और कई समस्याएं पैदा करते हैं। तनाव के दौरान आपके शरीर में ज्यादा बायोफिल्म का निर्माण होता है। ये उनके जीवित रहने का तरीका है। नंबर दो, म्यूकस की परत उखड़ने लगती है। अगर ये परत लगातार उखड़ती जाती है तो आपको अल्सर हो सकता है और आपने शायद एच पाइलोरी बैक्टीरिया और अल्सर के बीच का संबंध सुना होगा। माइक्रोबियल इन्फेक्शन इसका कारण है। एच पाइलोरी आमतौर पर आपके पेट में पाया जाता है। ये पेट में बैठा रहता है, कोई समस्या खड़ी नहीं करता, लेकिन जब आप तनाव झेलते हैं ये सक्रिय हो जाता है और आपको परेशान करने लगता है, इम्यून सिस्टम में गड़बड़ी पैदा करने लगता है। डॉक्टरों को जानकारी नहीं है कि म्यूकस की परत क्यों उखड़ने लगती है, लेकिन ऐसा होता है और आपके पेट में अल्सर होने लगता है। फिर डॉक्टर इसका इलाज एंटीबायोटिक से करते हैं, जिससे अन्य समस्याएं खड़ी होने लगती हैं। मैं इसका एक बेहतर इलाज बताता हूं, वह है सल्फोराफेन। ये आपको ब्रोकली स्प्राउट्स से मिल जाएगा। ये पत्ता गोभी या मूली में भी होता है। आप जिंक कार्नोसाइन भी ले सकते हैं। इससे आपके पेट, छोटी आंत के सबसे ऊपरी भाग और बड़ी आंत में म्यूकस की परत बनने लगती है। इससे एच पाइलोरी बैक्टीरिया की भी रोकथाम हो सकती है। ये सूजन को अच्छी तरह से कम करता है। आप जानते होंगे कि तनाव जिंक को खत्म कर देता है, लेकिन जिंक कार्नोसाइन अल्सर या गैस्ट्राइटिस या उखड़ती म्यूकस की परत के लिए बहुत अच्छा है। ये माइक्रोब्स बेहद चतुर, धूर्त रणनीतिकार होते हैं, क्योंकि एच पाइलोरी ज्यादा यूरिया बनाने के लिए एक एंजाइम का उत्पादन करता है। ये यूरिया फिर अमोनियम में बदलता है और अमोनिया का पीएच बहुत ज्यादा होता है, ये बहुत ज्यादा एल्कलाइन होता है। इसी वजह से ये बैक्टीरिया जीवित रहने के लिए आपके पेट के एसिड से बच जाता है। अगर आप ये बात समझ जाएंगे, अपने पेट को एसिडिक बनाए रखेंगे, तो आप एच पाइलोरी को दूर रख सकते हैं।
आपको ये याद रखना होगा कि ये एल्कलाइन वातावरण में आपको ज्यादा क्षति पहुंचा सकता है। मानसिक तनाव के कारण ज्यादा बायोफिल्म बनने लगती हैं, म्यूकस की परत उखड़ने लगती है, आपकी पाचन नली में भोजन के प्रवाहित होने का समय कम हो जाता है, जिसके कारण आपको कब्ज हो सकता है। जरा सोचिए कि तनाव के दौरान आपको क्या महसूस होता है। आपको पेट में गांठ महसूस होती है, जी मिचलाता है, क्योंकि इससे सब कुछ बंद हो जाता है। खाना पचाने और उसके सही प्रवाह के लिए आपका मन बिल्कुल शांत होना चाहिए। तनाव के दौरान बैक्टीरिया एंटेरोसाइट सेल को खाने लगता है और एक ऐसी स्थिति पैदा होने लगती है जहां आपकी आंतों में छेद होने लगते हैं, उनसे रिसाव होने लगता है और ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि भोजन के कण, प्रोटीन और कई तरह की चीजें आंतों से बाहर निकलने लगती हैं। ये चीजें मार्ग से भटकने लगती हैं और इसके कारण इम्यून सिस्टम में गड़बड़ी होने लगती है क्योंकि आपका शरीर अब अच्छी चीजों को बुरी नजर से देखने लगता है। शरीर सोचता है कि इन चीजों से बीमारियां पैदा हो सकती है। अब शरीर अच्छी चीजों के खिलाफ एंटीबॉडीज का निर्माण करने लगता है, टिश्यूओं को नष्ट करने लगता है। जो भोजन आपके लिए अच्छा है उसी से आपको एलर्जी होने लगती है। एलर्जी और ऑटोइम्यून बीमारियां आंतों के रिसाव से पैदा होने लगती हैं। आंतों में बुरे बनाम अच्छे का अनुपात बिगड़ने लगता है। अच्छे की तुलना में बुरे पैथोजेनिक माइक्रोब बढ़ने लगते हैं, माइक्रोब्स की प्रजातियां कम होने लगती हैं, कुल माइक्रोब्स की संख्या कम हो जाती है। तनावपूर्ण वातावरण में इन माइक्रोब्स में बदलाव आने लगता है। इसके कारण सूजन पैदा हो जाती है। इन सभी चीजों का आपको सामना करना पड़ सकता है। मैंने हाल में एक वीडियो बनाया था जिसमें तनाव और दिल की मांसपेशियों में आने वाली खराबी के संबंध के बारे में बताया गया है, क्योंकि एड्रेनलिन के कारण उनमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अभी हम बात कर रहे हैं कि तनाव कैसे पाचन प्रणाली को प्रभावित कर सकता है। चलिए तनाव के प्रकार की बात करते हैं जिससे ये समस्याएं पैदा हो सकती हैं। मानसिक तनाव सबसे बड़ा तनाव है। किसी प्रिय के जाने, नौकरी छूटने, पैसा खोने, किसी भी नुकसान के बाद आपको ये तनाव हो सकता है। निरंतर रहने वाला तनाव भी इसका एक बड़ा कारण है जिससे आप बाहर नहीं निकल पाते। ये तनाव सबसे खराब है। ये वातावरण, दुनियादारी, संबंधों से जुड़ा हो सकता है। इससे आपके पाचन पर बुरा असर पड़ता है और इसे बेहतर करने के लिए किया गया कोई भी काम आपकी आंतों की समस्याओं के लिए बेहद फायदेमंद साबित होगा। मैंने तनाव कम करने को लेकर कई वीडियो बनाए हैं। आप नाक से सांस ले सकते हैं, अपनी सांस को नियंत्रित कर सकते हैं, खासकर सोते समय आप लंबी पैदल यात्रा पर निकल सकते हैं। आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, कसरत में भी बहुत सारी चीजें हैं।
माइक्रोब्स और आपकी बड़ी और छोटी आंतों की परत को सबसे ज्यादा परेशानी एंटीबायोटिक से होती है। इन्हें उन चीज़ों से भी परेशानी होती है जो एंटीबायोटिक की तरह बर्ताव करती हैं, जैसे कि नलके के पानी में मौजूद chlorine, artificial sweetener, GMO foods जिनमें ग्लाइफोसेट मिला होता है। ये एक हर्बिसाइड है जिसे एंटीबायोटिक माना जाता है। कुछ फूड्स को कीटाणु मुक्त बनाया जाता है, दूध के उत्पादों को पाश्चराइज किया जाता है, जूस को पाश्चराइज करते हैं, डिब्बाबंद फूड्स बेचा जाता है, प्रिजर्वेटिव प्रोसेस्ड फूड्स आपको मिल जाएंगे। खाने को जितना गर्म किया जाता है उतना ही वह खराब हो जाता है, उसके एंजाइम कम होते जाते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि खाने से अच्छे माइक्रोब निकल जाते हैं। इससे भोजन जल्दी खराब नहीं होता, लेकिन इसके साथ कई समस्याएं भी होती हैं। इन सभी वजहों से आपके खुद के माइक्रोबायोम की तबाही का वातावरण तैयार हो जाता है। जब भी आप कोई एंटीबायोटिक लेते हैं, उसके साथ आपको एक प्रोबायोटिक भी लेनी चाहिए। मैं कुछ दूसरी तरह के तनावों की भी बात करना चाहता हूं जो आपकी पाचन प्रणाली से सीधा संबंध रखते हैं। उनमें से एक है इंट्रावीनस फीडिंग। जब आप किसी अस्पताल के आईसीयू या किसी दूसरी स्थिति में होते हैं, आपको आईवी के जरिए भोजन दिया जाता है और उससे आपकी पाचन प्रणाली के साथ कई समस्याएं पैदा हो जाती हैं। लिवर की बीमारी, फैटी लिवर, संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है, खून का थक्का जम सकता है, शरीर में कई चीजों की कमी हो जाती है। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि अगर आप ये फीडिंग ले रहे हैं या आपकी पहचान का कोई इंसान इसे ले रहा है तो आपको इसके फूड की गुणवत्ता पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कैलोरीज के लिए इसमें सोयाबीन का तेल मिलाया जाता है। आप किसी के शरीर में सोयाबीन का तेल डालते हैं, उसमें बहुत ज्यादा ओमेगा सिक्स होता है, उससे लिवर में कई समस्याएं पैदा हो जाती हैं, लिवर फैटी हो सकता है और इसकी पुष्टि करने वाले बहुत सारे शोध मौजूद हैं। अगर इससे इतनी समस्याएं होती हैं तो ये हमारी डाइट में क्यों शामिल है? इससे कई अन्य परेशानियां भी पैदा होती हैं, ये सुरक्षित नहीं है और इंट्रावीनस फीडिंग में ग्लूकोज के साथ सिंथेटिक विटामिन्स, मिनरल्स भी डाले जाते हैं जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। ये सोचने वाली बात है कि आईसीयू में आपको पाचन से जुड़ी समस्याएं हो जाती हैं, क्योंकि जब कोई इंसान क्रिटिकल केयर में होता है, कई बार उसे आईवी के जरिए खाना दिया जाता है। मैं उसकी सभी समस्याओं के बारे में बता चुका हूं, लेकिन कई बार उन्हें पीपीआई दवा भी दी जाती है। ये दवा पेट के एसिड को कम करती है, जिससे पाचन प्रणाली पर बहुत ज्यादा दबाव पड़ने लगता है और फिर आपको एंटीबायोटिक दी जाती है। इसलिए सबसे गंभीर हालत की स्थिति में भी आप इन माइक्रोब्स पर बहुत ज्यादा दबाव डालते हैं। कभी-कभार आपको एपिनेफ्रीन दी जाती है, ऐसा उन्हें करना पड़ता है, लेकिन आपको समझना होगा कि इससे आपकी आंतों के माइक्रोब्स पर क्या असर पड़ता है। इससे हाइपोक्सिया हो जाता है, जिससे ज्यादा तनाव बढ़ता है। एपिनेफ्रीन क्या है?
ये एक स्ट्रेस हार्मोन है, इसे किसी इंसान में इंजेक्ट किया जाता है, कभी कभार तो ऐसा करना पड़ता है, लेकिन आपको इसके नुकसान को रोकने के लिए कोई कदम भी उठाना चाहिए। अगर आप ओपिएट्स दवा लेते हैं तो उससे आपकी पाचन प्रणाली बंद पड़ जाती है। सारे पैथोजन्स वहां फंस जाते हैं, उसके परिणामस्वरूप आपको कब्ज हो जाता है। जब आपको बेहोशी की दवा दी जाती है, उठने के बाद जब आप पेशाब करने जाते हैं तो आप पेशाब और मलत्याग नहीं कर पाते। सर्जरी और आईसीयू के साथ कई समस्याएं हैं जिन पर ध्यान दिया जाना चाहिए। गंभीर स्थिति में अस्पताल में इलाज करवाना और इन समस्याओं से निपटना बेहद शानदार बात है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब आप पेट के एसिड को कम करने के लिए कोई एंटासिड, पीपीआई या कोई दूसरी दवा लेते हैं और आप पेट का पीएच तीन दशमलव आठ तक बढ़ा देते हैं, वैसे आमतौर पर पेट का पीएच एक से तीन के बीच होना चाहिए, लेकिन जब पीएच तीन दशमलव आठ से ज्यादा होने लगता है, बैक्टीरिया गलत जगहों में बढ़ने लगते हैं, ये आपकी छोटी आंत में बढ़ने लगते हैं। इसलिए जब भी आप फाइबर खाते हैं, गलत जगहों में बढ़ने वाले माइक्रोब्स उस फाइबर को सड़ाने लगते हैं। आपकी छोटी आंत में ऐसा होने लगता है जिससे आपका पेट फूल जाता है। मैं ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एक समस्या को ठीक करने के कारण दूसरी समस्या पैदा होने लगती है। सवाल उठता है कि आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। नंबर एक, मानसिक तनाव कम करने का हर संभव प्रयास करें। मैं नीचे कुछ लिंक्स डाल दूंगा जिनसे आपको तनाव कम करने में मदद मिलेगी और आप तनाव का स्रोत भी खत्म कर पाएंगे। नंबर दो, एल ग्लूटामिन आंतों की सूजन और रिसाव के लिए बेहद फायदेमंद है। एल ग्लूटामिन बहुत अच्छी औषधि है। नंबर तीन, आप प्रोबायोटिक और फर्मेंटेड फूड्स ले सकते हैं। यदि आपको डेयरी से कोई समस्या नहीं है, अगर आपको दूध से कोई एलर्जी नहीं है, तो आप कीफर ले सकते हैं। साउरक्राउट बहुत बढ़िया है, लेकिन यदि आप साउरक्राउट या किमची या कोई दूसरी फर्मेंटेड सब्जी खाते हैं, उदाहरण के लिए यदि आप अचार खाते हैं और उससे आपका पेट फूलने लगता है, तो आपको कुछ समय तक नॉन वेज चाहिए क्योंकि उससे आप आंतों में सूजन की गंभीर स्थिति से छुटकारा पा सकते हैं। आपको सीबो से भी आराम मिल सकता है। सीबो में छोटी आंत में बैक्टीरिया बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, आपका पेट फूल जाता है क्योंकि जब भी आप फाइबर खाते हैं, माइक्रोब्स भी इन्हें खुशी से खाते हैं, लेकिन ये माइक्रोब्स गलत जगह पर होते हैं। अगर आपने पाचन पर बनाया गया एक बहुत बढ़िया वीडियो नहीं देखा है तो आपको उसे जरूर देखना चाहिए। उससे आपको कई उपचारों की जानकारी मिलेगी जो तनाव से नहीं बल्कि अन्य चीजों से जुड़े हुए हैं। आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।